जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आज दिन भर की तमाम बड़ी खबरों में। पहली अपडेट में जानेंगे मोदी सरनेम मामले में Rahul Gandhi ने सुप्रीम कोर्ट में दाखिल किया जवाब, बोले माफी मांगनी होती तो बहुत पहले मांग लेता। उधर नूह हिंसा के बाद विश्व हिंदू परिषद की रैलियों पर रोक लगाने से सुप्रीम कोर्ट का इनकार, हरियाणा, दिल्ली और यूपी सरकार को जारी कर दिया नोटिस। तो उधर Mamta banarji ने मणिपुर हिंसा पर pm Modi पर बोला जबरदस्त हमला, बोली क्या ज्योतिष की सलाह का इंतजार कर रहे मोदी। तो उधर सीमा हैदर और सचिन की चमकी किस्मत, गुजरात के बिजनेसमैन से मिला बड़ा ऑफर। तो उधर पार्टी नेताओं के साथ Rahul Gandhi और मल्लिकार्जुन खड़गे ने दिल्ली में की बड़ी बैठक, मिशन 2024 की रणनीति पर हुई चर्चा। तो उधर राजस्थान में महिलाओं को फ्री स्मार्टफोन देने जा रही सरकार। तो उधर टोल प्लाजा पर अब नहीं लगानी पड़ेगी लाइन, 30 सेकंड में हो जाएगा काम, सरकार ने की बड़ी तैयारी। और भी बड़ी खबरों को जानेंगे विस्तार से, लेकिन उससे पहले यदि आप भी मानते हैं कि देश की जनता बदलाव चाहती है तो इस वीडियो को लाइक कर चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में लिखें जय हिंद। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि मोदी सरनेम मामले में Rahul Gandhi ने सुप्रीम कोर्ट में अपना जवाब दाखिल कर दिया है। मोदी उपनाम टिप्पणी पर मानहानि के मामले में सांसदी जाने के बाद भी Rahul Gandhi झुकने को तैयार नहीं है। Rahul Gandhi ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि उन्होंने हमेशा कहा है कि वो इस अपराध के लिए दोषी नहीं है और दोष सिद्धि टिकाऊ नहीं है, और अगर उन्हें माफी मांगनी होती और अपराध को कम करना होता तो उन्होंने बहुत पहले ही ऐसा कर लिया होता। मोदी सरनेम मामले में Rahul Gandhi अपनी सांसदी पहले ही गंवा चुके हैं, अब वो फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जा चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट में दिए गए हल्फनामे में Rahul Gandhi ने कहा कि वो इस अपराध के लिए दोषी नहीं है। Rahul Gandhi ने कहा कि अगर उन्हें माफी मांगनी होती तो बहुत पहले मांग लेते। आपको बता दें कि इस मामले में Rahul Gandhi झुकने को तैयार नहीं है। अगली बड़ी खबर, 3600 किलोमीटर लंबी होगी दूसरी भारत जोड़ो यात्रा, यात्रा को अंतिम रूप देने में जुटे मल्लिकार्जुन खड़गे। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि Congress पार्टी से जुड़े विश्वस्त सूत्रों का कहना है कि भारत जोड़ो यात्रा पार्ट 2 को लेकर फिलहाल तैयारी चल रही है। पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे इसे अंतिम रूप देने में लगे हैं। आपको बता दें कि भारत जोड़ो यात्रा पार्ट 2 15 अगस्त या 2 अक्टूबर से शुरू करने पर विचार किया जा रहा है। इन दोनों दिनों का देश की राजनीति में अपना बड़ा महत्व है। इस बार यात्रा का रूट 3000 किलोमीटर से लंबा है, जबकि नवंबर और दिसंबर में हिंदी पट्टी के तीनों अहम राज्यों में चुनाव प्रस्तावित हैं। ऐसे में तीनों राज्यों के सभी दिग्गज नेता चुनावी दंगल में व्यस्त होंगे, इसीलिए ज्यादा संभावना इसकी नजर आ रही है कि यात्रा 2 अक्टूबर से पहले ही शुरू हो जाएगी। अगर Rahul Gandhi 15 अगस्त से यात्रा शुरू करते हैं तो ऐसी संभावना है कि राजस्थान में चुनाव होने से पहले ही ये राजस्थान में प्रवेश कर जाएगी। और बड़ी खबर, नूह हिंसा के बाद विश्व हिंदू परिषद की रैलियों पर रोक लगाने से सुप्रीम कोर्ट का इनकार, हरियाणा, दिल्ली और यूपी सरकार को जारी कर दिया नोटिस। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने विश्व हिंदू परिषद की रैलियों पर रोक लगाने से साफ इनकार कर दिया। बता दें कि हरियाणा के नूह में हुई हिंसा के विरोध में विश्व हिंदू परिषद दिल्ली में जगह जगह विरोध प्रदर्शन और रैलियां निकाल रहा है। इन रैलियों पर रोक लगाने की मांग को लेकर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई थी। पीठ ने याचिका पर सुनवाई की। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में उत्तर प्रदेश, हरियाणा और दिल्ली सरकार को नोटिस जारी कर दिया है। आपको बता दें कि याचिका पर सुनवाई करते हुए शीर्ष अदालत ने विरोध प्रदर्शन पर रोक लगाने से साफ इनकार कर दिया, लेकिन कहा कि विरोध प्रदर्शन के दौरान भड़काऊ बयानबाजी या कोई हिंसा नहीं होनी चाहिए। कोर्ट ने सीसीटीवी कैमरों से विरोध प्रदर्शन की निगरानी करने और वीडियोग्राफी के भी निर्देश दिए हैं और जरूरत पड़ने पर अतिरिक्त सुरक्षा बलों की तैनाती का भी निर्देश दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये आदेश सभी राज्यों पर लागू होगा। आपको बता दें कि इस मामले की अगली सुनवाई अब 4 अगस्त को होगी। अगली बड़ी खबर, हरियाणा और मणिपुर हिंसा को लेकर mamta banarji ने pm Modi पर बोला जबरदस्त हमला, बोली क्या ज्योतिष की सलाह का इंतजार कर रहे मोदी। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि मणिपुर और हरियाणा की हिंसा को लेकर विपक्ष मोदी सरकार पर हमलावर है। इस बीच पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamta banarji ने प्रधानमंत्री nerendra modi पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि अगर बंगाल में छोटा मामला भी होता है, वो भी bjp के अत्याचार के कारण, तो वे केंद्र टीमें भेज देते हैं, लेकिन उनके राज्यों में कुछ भी होता है तो सब माफ है। मैंने सुना है कि वे 10 अगस्त को मणिपुर मुद्दे पर बोलेंगे। mamta banarji ने कहा कि क्या वे किसी ज्योतिष की सलाह पर अपनी बात बोलने का इंतजार कर रहे हैं। mamta banarji ने कहा कि ये एक बेहद जरूरी मुद्दा है और इस मामले में उन्हें चुप नहीं रहना चाहिए। अगली बड़ी खबर, सीमा हैदर और सचिन की चमकी किस्मत, गुजरात के बिजनेसमैन से मिला बड़ा ऑफर। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि पाकिस्तानी महिला सीमा हैदर और सचिन मीना के आर्थिक तंगी से जूझने की खबर सामने आने के बाद अब इस जोड़े को एक के बाद एक काम के ऑफर मिल रहे हैं। सबसे पहले इस जोड़े को फिल्म निर्माता अमित जानी की ओर से उनकी फिल्म में काम करने का ऑफर मिला और अब सीमा और सचिन को गुजरात से एक पत्र मिला है जिसमें एक बिजनेसमैन ने उन्हें 6-6 लाख रुपए का सालाना पैकेज ऑफर किया है। पत्र में कहा गया है कि दंपत्ति कभी भी आकर नौकरी ज्वाइन कर सकते हैं। ऑफर लेटर में गुजरात के एक बिजनेसमैन ने सीमा और सचिन दोनों को 50,000 रुपए प्रतिमाह वेतन की पेशकश की है। ऑफर लेटर में यह भी लिखा था कि वे जब चाहें आकर नौकरी ज्वाइन कर सकते हैं। अभी कारोबारी की पहचान उजागर नहीं की गई है। फिलहाल सीमा और सचिन दोनों ही पुलिस की निगरानी में हैं। अगली बड़ी खबर, मणिपुर हिंसा पर विवाद के बीच हंगामे की भेंट चढ़ रहा संसद का मानसून सत्र, अब तक महज 5 बिल हुए पास। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि इस बार संसद के मानसून सत्र की शुरुआत ही हंगामेदार रही। संसद का मानसून सत्र 20 जुलाई से शुरू हुआ था, जो कि 11 अगस्त तक चलेगा। कुल 23 दिनों तक चलने वाले इस सत्र में 31 बिल पेश होंगे। मानसून सत्र को 14 दिन बीत चुके हैं, लेकिन कामकाज सही से नहीं हुआ। मणिपुर मुद्दे पर संसद में विपक्ष और सरकार आमने सामने है। यही वजह है कि कई बिलों को बिना चर्चा के ही पास किया जा रहा है। संसद के इस मानसून सत्र में अभी तक कुल 15 बिल सदन के पटल पर रखे गए हैं, जिनमें से 5 बिल दोनों सदनों से पास किए गए हैं, तो वहीं 9 बिल केवल लोकसभा से पास किए गए हैं। एक बिल केवल राज्यसभा में पास किया गया है, जिसके बाद आने वाले समय में बाकी बिलों को भी दोनों सदनों से पास कराने की कोशिश रहेगी। सरकार आरोप लगा रही है कि विपक्ष मणिपुर मुद्दे पर बेवजह बवाल कर रहा है, तो वहीं विपक्ष का कहना है कि सरकार मणिपुर पर चर्चा के लिए तैयार नहीं है। अगली बड़ी खबर, विपक्ष ने की pm Modi को सदन में बुलाने की मांग, तो सभापति बोले ना तो पहले कभी ऐसा हुआ और ना ही मैं करूंगा। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि संसद के दोनों सदनों में मणिपुर हिंसा को लेकर गतिरोध बरकरार है। विपक्ष इस मामले पर पूरे तरीके से आक्रामक रुख अख्तियार किए हुए है। संसद के दोनों सदनों की कार्यवाही हर रोज हंगामे की भेंट चढ़ रही है। विपक्षी सांसद लगातार सदन में मणिपुर हिंसा पर चर्चा कराने और प्रधानमंत्री nerendra modi से वक्तव्य देने की मांग पर अड़े हैं और नारेबाजी कर रहे हैं। राज्यसभा में विपक्ष की इस तरह की मांग का कड़ा जवाब देते हुए सभापति जगदीप धनखड़ ने बुधवार को कहा कि पीएम nerendra modi को मैं सदन में रहने का निर्देश नहीं दे सकता और ना ही दूंगा, क्योंकि ये प्रधानमंत्री का विशेषाधिकार है, जैसे कि दूसरे अन्य सांसदों को सदन में आने या न आने का होता है। आपको बता दें कि इस हंगामे के बाद विपक्ष ने सदन की कार्यवाही से वॉकआउट कर दिया। और बड़ी खबर, किसानों के लिए बड़ी अच्छी खबर है, 19,000 करोड़ रुपए का कर्जा होगा माफ, मुख्यमंत्री केसीआर ने दे दिया आदेश। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने 3 अगस्त से किसान ऋण माफी कार्यक्रम फिर से शुरू करने का फैसला किया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि किसानों को पहले से दी जा रही कर्ज माफी के अलावा 19,000 करोड़ रुपए की और कर्ज माफी दी जाएगी। मुख्यमंत्री केसीआर ने किसान ऋण माफी कार्यक्रम को सितंबर के दूसरे सप्ताह तक महीने के 15 दिनों के भीतर पूरा करने के स्पष्ट आदेश दे दिए हैं। और बड़ी खबर, पार्टी नेताओं के साथ Rahul Gandhi और मल्लिकार्जुन खड़गे ने दिल्ली में की बड़ी बैठक, Rahul Gandhi ने दे दिया बड़ा आदेश। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और पार्टी नेता Rahul Gandhi ने पार्टी मुख्यालय में कर्नाटक Congress के नेताओं के साथ बड़ी बैठक की। कर्नाटक Congress अध्यक्ष डीके शिवकुमार भी इस बैठक में शामिल हुए। पार्टी मुख्यालय में हुई इस बैठक में Congress के संगठन महासचिव केसी वेणुगोपाल, रणदीप सिंह सुरजेवाला, मुख्यमंत्री सिद्धारमैया और अन्य नेता मौजूद रहे। इस दौरान 2024 के चुनावों के लिए चुनावी रणनीति पर चर्चा हुई। बैठक में अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव की तैयारियों की समीक्षा करने के साथ ही राज्य में कम से कम 20 लोकसभा सीटें जीतने का लक्ष्य तय किया गया। बैठक में Rahul Gandhi ने एक कड़ा संदेश भी दे दिया और कहा कि Congress की सरकार में किसी तरीके का कोई भी भ्रष्टाचार नहीं होना चाहिए। अगली बड़ी खबर, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का बड़ा फैसला, राजस्थान में महिलाओं को फ्री स्मार्टफोन देने जा रही सरकार। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि राजस्थान की अशोक गहलोत सरकार प्रदेश की महिलाओं को बड़ा तोहफा देने जा रही है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अपनी बजट घोषणा 2022-23 के तहत जनाधार कार्ड धारक परिवारों की महिला मुखिया को फ्री स्मार्टफोन के साथ इंटरनेट डेटा देने की घोषणा की थी। राजस्थान सरकार इंदिरा गांधी स्मार्टफोन योजना के तहत फ्री मोबाइल फोन और फ्री डेटा का तोहफा देने जा रही है। जोधपुर जिले में लगभग 1,40,000 स्मार्टफोन महिलाओं को इस फ्री योजना के तहत दिए जाएंगे। आपको बता दें कि फ्री मोबाइल फोन बांटने का काम 25 अगस्त से शुरू होगा। अगली बड़ी खबर, bjp नेताओं की टोपी के बाद अब कुर्ते और शर्ट की पॉकेट पर दिखेगा कमल का चिन्ह, लोकसभा चुनाव के लिए बड़ी तैयारी। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि गुजरात bjp प्रदेश अध्यक्ष सीआर पाटिल अपने नए नए आइडियाज के लिए जाने जाते हैं। साल 2022 में उन्होंने bjp के चुनाव चिन्ह कमल के फूल वाली कैप जारी की थी। इस बार अब वो कुर्ते और शर्ट की पॉकेट पर कमल के फूल की ब्रांडिंग को लॉन्च करने की तैयारी में है। सूत्रों के मुताबिक सीआर पाटिल ने सूरत से अपने लिए 5 शर्ट तैयार करवाई है।
इनकी पॉकेट पर कमल के फूल का स्पेशल लोगो छपवाया है। गुजरात के पदाधिकारियों को तो बाकायदा कमल के फूल वाली शर्ट और कुर्ते पहनने के निर्देश जारी कर दिए गए हैं। इन कुर्ते और शर्ट की ब्रांडिंग को आगामी लोकसभा चुनाव 2024 की तैयारियों से जोड़ा जा रहा है। सूत्रों के मुताबिक अभी पॉकेट पर कमल के फूल की ब्रांडिंग शुरुआती चरण में है। पार्टी नेतृत्व को भी अगर ये ब्रांडिंग पसंद आती है तो इसे देश भर में आजमाया जा सकता है। माना जा रहा है कि ऐसा कुर्ता या शर्ट पहनने से bjp के कार्यकर्ता भीड़ में भी अलग दिखेंगे और पार्टी का प्रचार भी होगा। अगली बड़ी खबर, टोल पर अब नहीं लगानी पड़ेगी लाइन, 30 सेकंड में हो जाएगा काम, सरकार ने की बड़ी तैयारी। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि यात्रियों को अब टोल बूथ पर आधे मिनट का भी इंतजार करने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि सरकार जल्द ही बाधा रहित टोल प्रणाली शुरू करने की योजना बना रही है। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग राज्य मंत्री वीके सिंह ने बुधवार को कहा कि बाधा रहित टोल प्रणाली के लिए परीक्षण जारी है और जैसे ही हमारा परीक्षण सफल होगा हम इसे लागू कर देंगे। मंत्री ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि देश किलोमीटर की यात्रा के आधार पर भुगतान की प्रणाली की ओर बढ़ेगा। उन्होंने कहा कि नई टोल प्रणाली से दक्षता में सुधार होगा और यात्रा का समय कम होगा। उन्होंने कहा कि फास्टैग के इस्तेमाल से टोल प्लाजा पर प्रतीक्षा समय को घटाकर 47 सेकंड करने में मदद मिली है, लेकिन सरकार का लक्ष्य इसे और घटाकर 30 सेकंड से भी कम करना है। अगली बड़ी खबर, मणिपुर को लेकर bjp ने विपक्षी गठबंधन india पर बोला जबरदस्त हमला, कहा विपक्षी दलों को चर्चा में दिलचस्पी नहीं, सरकार उनके आरोपों का जवाब देने को तैयार। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी ने बुधवार को आरोप लगाया कि विपक्षी दल मणिपुर के मुद्दे पर संसद में चर्चा से भाग रहे हैं, क्योंकि उन्हें चर्चा में कोई भी दिलचस्पी नहीं है और वे जानते हैं कि सरकार के पास में उनके सवालों का उपयुक्त जवाब है। विपक्षी गठबंधन india के घटक दलों के नेताओं के एक प्रतिनिधिमंडल द्वारा राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को एक ज्ञापन सौंपने के बाद भाजपा की ये प्रतिक्रिया आई है। संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने संवाददाताओं से कहा कि सरकार चर्चा के लिए तैयार है। गृह मंत्री अमित शाह ने मणिपुर का दौरा किया था और वो जवाब देने के लिए तैयार हैं। मैं नहीं समझ पा रहा कि विपक्ष की क्या समस्या है, जनता भी नहीं समझ पा रही है। भाजपा नेता सुशील मोदी ने विपक्ष पर कटाक्ष करते हुए कहा कि इसके नेता मणिपुर का दौरा कर सकते हैं और राष्ट्रपति से मुलाकात कर सकते हैं, लेकिन इस मुद्दे पर संसद में चर्चा में भाग नहीं ले सकते। अगली बड़ी खबर, प्रशांत किशोर ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को दे डाली कड़ी चुनौती, बोले नीतीश कुमार में यदि दम है तो कह दें कि लालू प्रसाद यादव, तेजस्वी यादव और उनके परिवार के लोग भ्रष्टाचार में लिप्त नहीं हैं। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि जनसुराज के संयोजक और चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर इन दिनों समस्तीपुर में पदयात्रा कर रहे हैं। इस दौरान वो राजनीतिक दलों पर लगातार हमला कर रहे हैं। वहीं बुधवार को उन्होंने नीतीश कुमार पर जमकर हमला बोला और कहा कि यदि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार में दम है तो ये कह दें कि लालू प्रसाद यादव, तेजस्वी यादव और उनके परिवार के लोग भ्रष्टाचार में लिप्त नहीं हैं और ये सिर्फ राजनीतिक प्रतिशोध है जिसके तहत उनको परेशान किया जा रहा है। प्रशांत किशोर ने कहा कि नीतीश कुमार कह दें कि लालू यादव और उनके परिवार पर जो कार्रवाई हुई है वो गलत है या फिर वो भ्रष्टाचार में लिप्त नहीं है।
अगली बड़ी खबर, मुख्यमंत्री योगी के गढ़ से नीतीश कुमार bjp को दे सकते हैं कड़ी चुनौती, फूलपुर से लड़ सकते हैं लोकसभा का चुनाव। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि केंद्र की राजनीति को लेकर नीतीश कुमार इन दिनों काफी सुर्खियों में हैं। विपक्ष की एकता मुहिम की अगुवाई के बाद नीतीश कुमार अब bjp के गढ़ से मोदी सरकार को चुनौती दे सकते हैं। ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार ने बुधवार को कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आगामी लोकसभा का चुनाव उत्तर प्रदेश से लड़ सकते हैं। इसको लेकर के उत्तर प्रदेश के कई इलाकों की जनता मांग कर रही है। फूलपुर की जनता की मांग है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार वहां से लोकसभा का चुनाव लड़ें। ऐसा माना जा रहा है कि इस बार नीतीश कुमार यूपी से यानी मुख्यमंत्री योगी के गढ़ फूलपुर से लोकसभा का चुनाव लड़ सकते हैं। अगली बड़ी खबर, दिल्ली में स्वतंत्रता दिवस पर पतंगबाजी करने वालों के लिए जरूरी खबर, जारी हुई गाइडलाइन। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि राजधानी दिल्ली में स्वतंत्रता दिवस की तैयारी आम से खास तक जोर शोर से करने में जुटे हैं। स्वतंत्रता दिवस यानी 15 अगस्त के मौके पर दिल्ली के लोग खूब पतंगबाजी करते हुए दिखाई पड़ते हैं। इस अवसर पर दिल्ली की छतों, पार्कों और खुली जगहों से भारी संख्या में लोग पतंगबाजी करते हुए देखे जा सकते हैं। बीते कई सालों से पतंगबाजी के दौरान चाइनीज मांझे के इस्तेमाल से आम लोगों के साथ साथ जीव जंतुओं के जख्मी होने की घटनाएं बड़ी तेजी से बढ़ी हैं। इसको देखते हुए दिल्ली पुलिस के बाद अब दिल्ली के पर्यावरण मंत्री ने चाइनीज मांझे के इस्तेमाल, बिक्री व उत्पादन पर पूरे तरीके से प्रतिबंध लगा दिया है। नियमों का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई के दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं। अगली बड़ी खबर, पश्चिम बंगाल में मदरसों के सर्वे को लेकर mamta banarjee ने कर दिया बड़ा ऐलान, मोदी सरकार के खिलाफ होगा बड़ा प्रदर्शन। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamta banarjee ने ऐलान कर दिया है कि पूरे राज्य में एक सर्वे कराया जाएगा जिसके तहत मदरसों का रजिस्ट्रेशन किया जाएगा। mamta banarjee ने बताया कि जो भी मदरसा सरकार के साथ रजिस्टर होना चाहते हैं वो इस सर्वे में भाग लेकर ऐसा कर सकते हैं। इसके अलावा मुख्यमंत्री mamta banarjee ने कहा कि अब पश्चिम बंगाल में शब्बे बारात और काली पूजा की पूरे दिन की छुट्टी होगी। उन्होंने कहा कि पश्चिम बंगाल में सबसे ज्यादा सरकारी छुट्टियां होती हैं। इस दौरान mamta banarjee ने केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला। mamta banarjee ने मदरसों के रजिस्ट्रेशन को लेकर कहा कि इससे उन्हें काफी फायदा होगा। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लड़के लड़कियां इसके जरिए आगे नौकरी और पढ़ाई में कई सुविधाओं को प्राप्त कर सकेंगे। इस प्रक्रिया में जो मदरसे हिस्सा लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं और जो मदरसे नहीं शामिल होना चाहते वो नहीं आए। mamta banarjee ने कहा कि हम लोग हर त्योहार को बराबरी से देखते हैं। राज्य में सभी त्योहारों को समान महत्व दिया जाता है और छुट्टी दी जाती है। mamta banarjee ने बताया कि 6 अगस्त को केंद्र सरकार की नीतियों के खिलाफ दोपहर 12 बजे से शाम 4 बजे तक पूरे बंगाल में विरोध प्रदर्शन किया जाएगा, जिसमें ब्लॉक स्तर से लेकर शहर में वार्ड स्तर तक विरोध होगा। ये केंद्र की मोदी सरकार के खिलाफ एक राजनीतिक निर्णय और विरोध होगा।
अगली बड़ी खबर, मुहर्रम जुलूस को लेकर bjp के निशाने पर rjd, राबड़ी देवी ने की ताजिया की पूजा। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी द्वारा ताजिया की पूजा करते हुए एक वीडियो वायरल हो रहा है। इसको लेकर बिहार में राजनीतिक बयानबाजी शुरू हो गई है। bjp ने इसे शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर द्वारा रामचरितमानस पर दिए गए विवादित बयान से तुलना करते हुए हमला बोला है। bjp ने rjd पर मुस्लिम धर्म का सम्मान लेकिन हिंदू धर्म का अपमान करने का आरोप लगाया। bjp के प्रवक्ता अरविंद सिंह ने लालू प्रसाद यादव और राबड़ी देवी पर बुधवार को हमला करते हुए कहा कि बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी और लालू प्रसाद यादव के आवास पर जिस तरीके से ताजिया जुलूस की पूजा की गई, ये बिहार के लोग देख रहे हैं। bjp के प्रवक्ता अरविंद सिंह ने कहा कि आप वोट की राजनीति के लिए और तुष्टीकरण के लिए ताजिया की पूजा कीजिए, चर्च में पूजा कीजिए, ये सब करने के लिए कोई मना नहीं है। सभी धर्म का सम्मान करना चाहिए, लेकिन जिस तरीके से आपके मंत्रियों द्वारा हिंदुओं को अपमानित किया जाता है, आपके मंत्रियों के द्वारा रामायण को अपमानित किया जाता है और इस पर आपका बयान नहीं आता। वोट के लिए और तुष्टीकरण के लिए आपको जिसकी भी पूजा करनी है करिए, ताजिया की पूजा करिए, मस्जिद में जाइए और नमाज पढ़िए, कोई मना नहीं करता, लेकिन हिंदुओं के रामायण को अपने मंत्रियों द्वारा अपमानित मत करवाइए। ये सब लोग देखते हैं तो बहुत दुख होता है। उन्होंने कहा कि हम लोग भी सभी धर्मों का सम्मान करते हैं, लेकिन किसी को भी अपमानित नहीं करते हैं। अगली बड़ी खबर, अगले 24 घंटों में उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में होगी भारी बारिश, उत्तर प्रदेश के लिए भी अलर्ट जारी। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि अगले 24 घंटों के दौरान उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और पूर्वी मध्य प्रदेश में मध्यम से भारी बारिश संभव है। झारखंड, उत्तर प्रदेश, उपहिमालयी पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम और अरुणाचल प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। उत्तर पूर्व भारत, बिहार, तेलंगाना के कुछ हिस्सों, विदर्भ, कोंकण और गोवा, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों, जम्मू कश्मीर और तटीय कर्नाटक में हल्की से मध्यम बारिश संभव है। उत्तरी पंजाब, पूर्वी राजस्थान, गुजरात, मध्य महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों, लक्षद्वीप, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह और केरल में हल्की बारिश संभव है। ये थी अब तक की बेहद बड़ी खबरें। रोजाना की ताजा खबरों को जानने और हमसे जुड़ने के लिए चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और घंटी बटन भी दबा दें। जल्दी मिलते हैं बड़ी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।